आप हम जैसे Modi भक्त हों या ना हो, लेकिन एक बात तो आपको माननी पड़ेगी कि ये जो उत्तराखंड में रेस्क्यू ऑपरेशन हुआ है, ऐसा कभी हिंदुस्तान में नहीं हुआ। पाँच लोग प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस से दिन रात वहाँ पंद्रह दिनों से कंटेनर के अंदर रह रहे थे और देख रहे थे कि सफलता प्राप्त हो। Dhami ji, chief minister of Uttarakhand, रोज चार पाँच घंटे वहाँ पहुँचते थे और देखते थे। जनरल वी के सिंह, नितिन गडकरी जी, बहुत लोग वहाँ पहुँचे और सबने देखा कि बहुत बारीकी से ये रेस्क्यू ऑपरेशन कामयाब हो। एक स्पेशल एयरक्राफ्ट एयरफोर्स का वहाँ भेजा गया था हैदराबाद से आगर मशीन के साथ। तो ये सब चीज़ें स्लोवाकिया से भी मंगाई गई। वर्ल्ड्स बिगेस्ट रेस्क्यू ऑपरेशन जो जो एक्सपर्ट है सबसे बड़ा, उसे स्पेशल प्लेन से बुलाया गया। तो ये जो चीज़ें हुई हैं, प्लाज्मा कटर के लिए जो मेहनत हुई है, पहले हैदराबाद से मंगाया गया, फिर अमेरिका प्लेन भेजा गया, वहाँ से मंगाया गया। तो ये जो एफर्ट उन 41 लोगों को बचाने के लिए हुआ गया है, अनप्रेसिडेंटेड है। इतनी मेहनत हमने कभी देखी नहीं। चार मशीनें, रॉबर्ट्स, ग्राउंड पेनेट्रेशन, रेडार, पता नहीं क्या क्या नहीं किया। स्विट्जरलैंड से सामान आया, बहुत चीज़ें हुई हैं। हेलीपैड बनाया गया, एक रनवे बनाया गया छोटा सा, एक्सीडेंट साइट पे vertical drilling, oxygen generator plant, क्या क्या नहीं हुआ। और वो इकतालीस लोगों को बाहर निकाला गया। तो आपको अपने हाथ अपने दिल पर रख के ये सोचना होगा कि अगर हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ये सब में रेस्क्यू ऑपरेशन में इतनी मेहनत नहीं करवाते, इतना आ, सारे सोर्स नहीं देते, तो ये हिस्ट्री नहीं बन पाती। प्रार्थना है आप सभी से कि एकजुट हो जाएं, 2024 के election में भारी बहुमत से इन्हें वापस जिताएं। लोग जो अपनी पार्टी है, संगठन है, आरएसएस है, इसमें लोग फूट डालने की कोशिश कर रहे हैं। आप लोग प्लीज सावधान रहें, सारे एकजुट हो जाएं। कार्यकर्ता बताएं कि कौन सा कैंडिडेट बेस्ट है उनके एरिया के लिए। वोटिंग हो सीक्रेटली, कार्यकर्ता बताएं कि टॉप थ्री में से किसको सीट मिलनी चाहिए। भारी बहुमत से इस पार्टी को जिताना बहुत जरूरी है भारत माता के लिए, देशभक्तों के लिए।